कैसे आप मेंटेन कर सकते हो 100% battery health on your iPhone. मेरे पिछले battery health वाले वीडियो में भाई आप लोगों ने बहुत ज्यादा प्यार दिया उस, तो मैंने सोचा इस वाले टॉपिक पे और भी इन डेप्थ वीडियो बनाऊं एंड आपके लिए और भी ज्यादा इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके आपके सामने रखूं। मेरे पिछले battery health वाले वीडियो में 1 मिलियन से भी ज्यादा व्यूज है, फिर भी काफी सारे लोगों के मन में कुछ क्वेश्चन है, तो इस वाले वीडियो में उन सारे क्वेश्चंस के आंसर देने वाला हूं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि क्या ये पॉसिबल है आप 100% पे battery health को मेंटेन कर सकते हो। इसके बाद हम बात करेंगे कि क्या सॉफ्टवेयर अपडेट से आपकी battery health पे इफेक्ट पड़ता है। फिर मैं आपको कुछ settings बताऊंगा जो कि आपको अभी के अभी कर लेनी चाहिए। ऑल्सो कौन सी चीजें आपको अवॉइड करनी चाहिए उनके बारे में भी बात करेंगे। और इन दी एंड मैं आपको एक स्पेशल फॉर्मूला बताऊंगा जो कि काफी ईजी है और उसको फॉलो करने से आप काफी अच्छी तरीके से battery health Maintain कर सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो लाइक कर देना और ऐसे और वीडियोस के लिए एंड iPhone रिलेटेड वीडियोस के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, is it possible to maintain your battery health 100%? So the answer is no. हम सभी जितने भी फोन्स यूज करते हैं उसमें आपको लिथियम आयन बैटरी मिलती है जो कि टाइम टू टाइम अपनी जो कैपेसिटी है उसको कम करती जाती है। बेसिकली जब भी आप अपनी बैटरी को फुल चार्ज करते हो एंड फोन को यूज करते करते जब उसकी चार्जिंग कम हो जाती है तो ये एक चार्जिंग साइकिल कहलाता है। एंड हर एक चार्जिंग साइकिल के बाद आपकी बैटरी की जो परफॉर्मेंस होती है वो धीरे धीरे डाउनग्रेड होना चालू हो जाती है। तो प्रैक्टिकली ये इम्पॉसिबल है कि आप battery health को 100% पे मेंटेन कर सकते हो। बेसिकली ये battery health peak performance capability होती है आपके आईफोन्स की, जो कि टाइम के साथ साथ रिड्यूस होती जाती है। तो नो मैटर आप कितने भी अच्छी तरीके से अपनी बैटरी को मेंटेन कर लो, उसको प्रॉपर चार्ज करो, वो टाइम के साथ कम होती जाएगी। एप्पल का कहना है ऑन एन एवरेज 2 साल के अंदर आपकी जो पीक परफॉर्मेंस कैपेबिलिटी है ये 80% के आसपास आ जाती है एंड 80% से नीचे आपको अपनी बैटरी रिप्लेस करवा लेनी चाहिए, ऐसा एप्पल का कहना है। लेकिन इसको आप एक्सटेंड भी कर सकते हो। इसके लिए मैं आपको कुछ settings और कुछ टिप्स बताऊंगा आगे इसी वाले वीडियो में। उससे पहले बात कर लेते हैं हमारे सेकंड टॉपिक की, इस software updates affects your battery health. कई लोगों के साथ ऐसा होता है कि वो अपना सॉफ्टवेयर अपडेट करते हैं एंड उसके बाद अपनी battery health चेक करते हैं तो भाई 2 से 3%, 5-5% तक नीचे आ जाती है। तो उसका रीजन क्या है? तो इसका आंसर मैं आपको दे दूं कि भाई नहीं, ऐसा नहीं होता है। कई लोग बोलेंगे कि मोहित भाई कैसी बातें कर रहे हो, जैसे हमने सॉफ्टवेयर अपडेट किया हमारी battery health 5-5% तक नीचे आ गई। तो भाई उसका रीजन भी बता देता हूं। ये जो battery health आपका फोन आपको शो कर रहा होता है, जब भी आप settings में बैटरी के अंदर battery health को देखते हो तो जो बैटरी परसेंटेज आपको शो हो रहे होते हैं वो एक्चुअली करंट battery health नहीं होती है। तो बेसिकली ये जो battery health है ये टाइम के साथ ऐसा कम कम शो नहीं करता है आपको। जब भी आप कोई सॉफ्टवेयर अपडेट करते हो या फिर अपने फोन को रीसेट करते हो तो जब भी नया सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो रहा होता है तो ये काफी सारे चेक्स परफॉर्म करता है, जिसमें से एक battery health भी होती है। एंड फॉर एग्जाम्पल आपने पिछले 7 महीनों से कोई भी सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं किया हुआ है एंड आपकी battery health 100% ही शो कर रहा है, लेकिन जैसे ही आप अब नया अपडेट करते हो तो आपका सिस्टम जो है वो battery health अगेन से चेक करता है एंड सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद जो रियल battery health है वो आपको शो करता है। तो यही रीजन है कि जब भी आप सॉफ्टवेयर अपडेट करते हो तो आप battery health आपको कम शो करता है एंड सच्चाई ये है कि तब वो आपकी रियल battery health शो करता है। तो चलो अब बात कर लेते हैं उन settings की जो कि आपको अभी के अभी कर लेनी चाहिए फॉर मैक्सिमम battery health. सबसे पहले तो settings के अंदर बैटरी के अंदर ऑप्टिमाइज बैटरी चार्जिंग को ऑन कर लो। ये बेसिकली आपके चार्जिंग पैटर्न को ऑब्जर्व करेगा और 80% से ऊपर आपकी बैटरी को चार्ज होने नहीं देगा। नंबर टू है सेटिंग्स के अंदर प्राइवेसी के अंदर ट्रैकिंग को जाके ऑफ कर दो। इससे दो फायदे होंगे, पहला आपकी बैटरी बचेगी, दूसरी चीज एप्पल जो भी आपका डेटा ट्रैक कर रहा है वो नहीं कर पाएगा, जिससे आपकी कहीं ना कहीं सेफ्टी भी बढ़ जाती है। इसके अलावा तीसरी सेटिंग प्राइवेसी के अंदर ही लोकेशन सर्विसेज को जाके ऑफ कर सकते हो, या फिर अगर पूरा ऑफ नहीं कर सकते तो जितने भी ऐप्स आप यूज करते हो एंड जिन ऐप्स को चाहते हो कि ये एप्लीकेशन आपकी लोकेशन को यूज नहीं करें उनको ऑफ कर दो। फॉर एग्जाम्पल स्विगी जोमेटो से मंगवाते हो तो भाई जब वो एप्लीकेशन आप यूज करो तो सेटिंग्स में वाइल यूजिंग ऐप कर दो, तो ये अननेसेसरी आपकी बैटरी नहीं खाएगा। इसके अलावा अगर आपके पास ओलेड डिस्प्ले वाला फोन है तो भाई डार्क मोड को ऑन रखो, और अगर एलसीडी डिस्प्ले वाला फोन है जैसे कि iPhone 11, iPhone 7, तो भाई डार्क मोड यूज मत करना, वो फिर लाइट मोड में यूज करो, ज्यादा अच्छी बैटरी बैकअप मिले। नेक्स्ट सेटिंग है बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश। वहां से जाके जितने भी एप्लीकेशन आप कम यूज करते हो बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश को ऑफ कर दो, और अगर चाहो तो पूरा भी ऑफ कर सकते हो फॉर मैक्सिमम बैटरी लाइफ। इसके अलावा अगर आपके पास iPhone 14 प्रो, 14 प्रो मैक्स है तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को ऑफ कर दो, भाई बैटरी बहुत ज्यादा खाता है ये। हमारी लास्ट सेटिंग है रिड्यूस व्हाइट पॉइंट, इसको जाके आप ऑन कर लो और यहाँ से आप अपना लेवल डिसाइड कर सकते हो। ये आपकी बैटरी को काफी हद तक हेल्दी रखेगा। इसके अलावा काफी सारे लोग पूछते हैं कि क्या हमको लो पावर मोड को ऑन रखना चाहिए, तो भाई मैं रिकमेंड करता हूं कि नहीं, जब भी 20% 30% से नीचे जाती है आपकी बैटरी तब जाके लो पावर मोड यूज कर सकते हो। बाकी अगर आपने इतना महंगा फोन लिया है, लो पावर मोड में यूज करते हो तो भाई वो आपको उस लेवल की परफॉर्मेंस नहीं देगा एंड फोन के लिए भी कहीं ना कहीं ये अच्छा नहीं होता है। तो भाई लो पावर मोड को जब आपकी पावर लो हो तभी यूज करो, बिना मतलब का लो पावर मोड यूज मत करो। तो ये तो थी सेटिंग्स। अब बात कर लेते हैं उन चीजों की जो कि आपको अवॉइड करनी चाहिए। सबसे पहला भाई फेक चार्जर्स यूज मत करो। जितने भी लोग फेक वाले चार्जर्स यूज करते हैं 300-400 रुपए वाले, भाई वो वाले चार्जर्स यूज मत करो। एक तो रिस्क रहता है, आपका फोन डैमेज हो सकता है उससे, और battery health तो अफेक्ट होती ही होती है। हमेशा एप्पल का ओरिजिनल चार्जर और केबल यूज करो या फिर एमएसआई सर्टिफाइड केबल ही यूज करो। नंबर टू, कभी भी अपनी बैटरी परसेंटेज को 20% से नीचे मत जाने दो। मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि भाई बिल्कुल ही मत जाने दो, बहुत पाप हो जाएगा, ऐसा नहीं है, लेकिन कोशिश करो कि जब भी आपका फोन 30% के आसपास पहुंचता है तो भाई उसको चार्जिंग पे लगा दो। 80, 90, 95 जितनी भी आपको चार्ज करनी हो वहां तक चार्ज कर सकते हो। बाकी अपनी मेंटालिटी ऐसा बना के चलो कि भाई 30 से नीचे आई तो मुझे अपनी फोन चार्जिंग पे लगाना है। तीसरी चीज, अगर आपका फोन हीट हो रहा है, भाई गेमिंग वगैरह कर रहे हो और काफी ज्यादा हीट हो रखा है फोन, तब फोन को चार्जिंग पे नहीं लगाओ, क्योंकि जो हीट होती है ये लिथियम आयन बैटरी के लिए अच्छी नहीं होती है। तो अपने फोन को जो है वो हीट से बचा के रखो। एंड यही आता है हमारा चौथा पॉइंट, अपने फोन को हीट से बचा के रखो। यही हमारा चौथा पॉइंट है।
अच्छा ठीक है।
बेसिकली जितनी भी गर्ल्स हैं जो कि किचन में ज़्यादा काम करती है या फिर अगर आप शेफ वगैरह हो, आपका काम कुछ इस तरीके का है कि आपको हीट में रहना पड़ता है, तो भाई अपने फ़ोन को हीट से थोड़ा सा बचा के रखो और अपने फ़ोन को धूप से भी बचा के रखो। अगर डायरेक्ट सनलाइट अगर आपकी बैटरी पे पड़ती है तो भाई वो आपकी बैटरी के लिए अच्छा नहीं होता है, तो वो भी एक बहुत बड़ा रीजन होता है बैटरी ड्रेन होने का। अब लास्ट चीज जो आपको नहीं करनी चाहिए भाई, वायरलेस चार्जिंग। वायरलेस चार्जिंग जो होती है वो 30 से 40% ज्यादा पावर कंज्यूम करती है as compare to normal wired charging. तो भाई वायरलेस चार्जिंग जितना हो सके अवॉइड किया करो, बिकॉज उससे आपका फोन हीट भी बहुत ज्यादा होता है एंड चार्जिंग स्पीड भी आपको स्लो मिलती है। ऑल्सो जब भी वायर से चार्ज करते हो तो अपना केस जो है वो रिमूव कर दिया करो ताकि आपका फोन हीट से बच सके। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जो कि है what to do if your battery health is below 80%। तो भाई देखो एप्पल बोलता है कि अगर आपकी बैटरी परसेंटेज 80% से नीचे चला जाता है तो आपको अपनी बैटरी जो है वो रिप्लेस करवा लेनी चाहिए। तो भाई मैं बोलूंगा नहीं, ऐसा बिल्कुल मत करवाना। देखो ऐसा जरूरी नहीं है कि अगर आपकी battery health 80% से नीचे चली गई है तो वो आपको खराब बैटरी बैकअप देगी, उससे कोई भी दिक्कत नहीं है। जो बैटरी है वो अच्छे तरीके से ही चलने वाली है। हाँ उसकी कैपेसिटी कम हो जाती है, आपको जो बैटरी बैकअप है वो कम मिलेगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपको बैटरी चेंज करवानी ही पड़ेगी। नो मैटर आपकी बैटरी परसेंटेज 74% 72% तक क्यों नहीं चली जाती है, अगर वो बैटरी बैकअप आपको दे रही है, अगर आपका उससे काम चल रहा है तो भाई चलने दो। जब वो बैटरी आपको बहुत ज्यादा परेशान करने लगे तब आप सोच सकते हो एक बैटरी रिप्लेसमेंट के बारे में। बाकी मैं यही बोलूंगा कि भाई 80% देख के अपनी बैटरी चेंज मत करवा लेना, बिना मतलब के पांच छह हजार रुपए लग जाएंगे बैटरी में। तो चलो अब बात कर लेते हैं फाइनल उस फॉर्मूला के बारे में जो कि एक सीक्रेट फॉर्मूला है जिससे आप अपनी battery health को मैक्सिमम मेंटेन कर सकते हो एंड आपकी battery health जो है वो काफी लंबे समय तक मेंटेन रहेगी। जितनी ये settings मैंने बताई ये settings कर लेना, जितनी चीजें मैंने अवॉइड करने को बोली उनको अवॉइड करना एंड सिर्फ और सिर्फ एक ही फॉर्मूला अपने दिमाग में बिठा लो कि भाई जब भी आपका फोन 30% के आसपास पहुंचता है तो उसको चार्जिंग पे लगा दो। 80, 90, 95, 100 तक भी जाती है तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आराम से जाने दो, उसको यूज करो अच्छे तरीके से और अपने दिमाग में कोई ऐसा लिमिटेशन मत रखो। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए यूज करना है भाई 2 साल 3 साल बाद उसकी बैटरी चेंज करवा लेना, पांच छह हजार रुपए की बैटरी आएगी एंड आपका फोन एकदम ब्रांड न्यू हो जाएगा। तो battery health की इतनी ज्यादा टेंशन लेना कम करो, सिर्फ एक ही फॉर्मूला याद करो भाई, 30% के आसपास आ जाती है तो आपको उसको चार्ज पे लगा देना है। एंड बाय चांस अगर वो 20% से भी नीचे चली जाती है तो भी कोई ऐसी टेंशन वाली बात नहीं है, सिंपली उसको चार्जिंग पे लगाओ, 80 90 100 जितनी भी करनी है आराम से करो, इतनी ज्यादा टेंशन मत लो। बिकॉज ज्यादा से ज्यादा क्या होगा भाई, 2 साल बाद आपकी 80% से नीचे आ जाएगी, जब बैटरी खराब हो जाएगी एक बार रिप्लेस करवा लेना। और अगर आपको टेंशन है कि आपकी रीसेल वैल्यू कम हो जाएगी तो भाई रीसेल वैल्यू भी पांच छह हजार ही कम होगी, तो भाई ऑन एन एवरेज पांच छह हजार की बात है। अगर अस्सी हजार एक लाख का फोन यूज कर रहे हो तो भाई तो इतना तो डेप्रिसिएशन हो जाता है। तो भाई इन शॉर्ट में यही बोलूंगा, टेंशन मत लो, आराम से फोन यूज करो। और अगर आपने मेरा पुराना वाला battery health वाला वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर इधर आई बटन पे क्लिक करके देख लेना। अगर ये वाला वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना ताकि जब भी मैं नए वीडियोस डालूं आप तक उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो मैं मिलता हूं उसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।